हेलो दोस्तो अगर आपने यूटूब पर किसी वीडियो में किसी का कॉपी राइटड म्यूजिक जूज कर लिया है तो आपको कॉपी राइट क्लेम मिर सकता है आज की वीडियो में हम अपनी वीडियो से कॉपी राइट क्लेम को खत्म करना सीखेंगे सबसे पहले जानते हैं कि copyright claim होने से हमारी वीडियो को क्या फर्क पड़ता है copyright claim होने से हमारी वीडियो monetize नहीं होगी अगर वे monetize हो भी गई तो उसका सारा revenue उसको जाएगा जिसका हमने music use किया है ये भी हो सकता है कि हमारी वीडियो कुछ countries जहां फिर पूरे world में block हो जाए copyright claim रुबूब करने के लिए आप अपना youtube open कर लीजिए उसके बार youtube studio को open कीजिए जहां left side में आप content पर click कीजिए जहां आपको आपकी सभी वीडियो दिखाई दे जाएगी जे देखिए जिन जिन वीडियो पर कोई copyright claim नहीं है उन पर monetization on है इस वीडियो पर copyright claim है तो जे वीडियो monetization के लिए in eligible है जहां पर copyright claim लिखा हुआ है आप वहाँ पर click कीजिए see detail पर click कीजिए तो उसकी सारी detail खुल जाएगी किस music की बजा से आपको copyright claim मिला हुआ है और उसका क्या effect है आपके पास चार option है आप इन चारों में से किसी को भी जूज करके copyright claim को remove कर सकते हैं पहला option है trim out segment का अगर आप इसको जूज करेंगे तो आपको option मिलेगा कि आप अपनी वीडियो का उतना फिस्सा delete कर दो जिसमें copyright claim मिला हुआ है आप जहां continue पर click करेंगे तो आपकी वीडियो में उतना part delete हो जाएगा जिसमें आपने कोई copyright music जूज किया हुआ है दूसरा option replace song का है अगर आप इस पर click करोगे तो आपके पास उस गाने को replace करने का option होगा YouTube library से आप कोई भी music जूज कर सकते हो और copyrighted music को replace कर सकते हो आप जहां से music play करके देख सकते हो जो भी music आपको अच्छा लगे आप जहां से add कर लीजिए तो आपके copyright music की जगा वे music add हो जाएगा आप save पर click करोगे तो वीडियो पर सेस होने के बाद आपका copyright music remove हो जाएगा आपके पास तीसरा option उस music को mute करने का है आप जहां से जा तो उतनी वीडियो का पूरा music ही mute कर सकते हो वीडियो में कोई audio play नहीं होगी जा फिर beta version में आप सिर्फ और सिर्फ जो copyrighted music है उसी को remove कर सकते हो बाकी sound वीडियो में रहेगा आप continue करोगे तो जे वीडियो पर सैस होगी उसके बाद भी music हट जाएगा और आपका copyright claim भी हट जाएगा आपके पास चौथा option dispute का है अगर आपको लगता है कि आपनी किसी का भी copyright music use नहीं किया तो आप dispute पर click कर सकते हो आप जहाँ पर tick mark लगाओगे continue करोगे जहाँ पर आप reason बताएंगे कि आपका original content है जाँ आपने वो किसी से purchase किया है जहाँ वे public domain पर जूज करने के लिए available था आप इन में से जो भी option आपको suitable लगे उसको tick mark करके continue कर लेजिए आपको द्वारा tick करना पड़ेगा और जहाँ पर आपको अपनी पूरी बात detail में लिखनी पड़ेगी जहाँ पर आपको सभी जगा टिक लगाना पड़ेगा सगनेचर में आपको अपना नाम लिखना है और submit कर देना है जूटूब आपकी वीडियो को चेक करेगा अगर उसको लगेगा के आपकी वीडियो सही है और उसमें आपने किसी और का copyrighted content चूज नहीं किया तो जूटूब आपका copyright claim remove कर देगा तो दोस्तो अगर आपको जोए वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसको like and share कीजिएगा इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरा जूटूब चैनल को subscribe कीजिए अगर आप किसी और platform पर हो तो follow कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए keep learning, keep growing, take care